जूट और घमंड समेत इन पांच गल्कियों की वज़े से शिलपशिंदे से हारी हिना खान बिग बुस 11 जब शुरू हुआ था उस समय से ही हिना खान को जीत का प्रबल दावेदार माना जा रहा था शुरू से वे काफी मजबूती से पेश भी आ रही थी और उन्होंने कई बार इस तरहें शो भी किया कि वे शो की विज़ेता हैं लेकिन हिना खान का पहले एपिसोड से ही घर में नेगेटिव एटिट्यूट रहा उन्होंने किसी को अपने आगे कुछ भी नहीं समझा वे हमेशा जूट बोलती रही और उन्होंने सबको भड़काने का काम किया जिसने भी उनका साथ दिया वे घर से बाहर हो गया हिना खान की जबरदर्स फैन फॉलिंग थी लेकिन वे इतनी नेगेटिव हो गई कि इसका फाइदा शिल्पा शिंदे को मिला झाल